नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने desikhana desi vlog में। आज ना desikhana desi vlog में मूंग दाल का रस बड़ा बनने जा रहा है, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट होता है खाने में। जो गुलाब जामुन होती है ना, उसको भी फेल करने वाला है ये, इतना टेस्टी बनता है, अंदर तक जूसी और बिल्कुल सॉफ्ट, जो मुंह में जाते ही घुलने वाला। तो इसे बनाने के लिए ना हमें ना ही तो कोई मीठा सोडा चाहिए, ना कोई बेकिंग पाउडर, ना मिल्क पाउडर, ना ही कोई खोया। बहुत ही आसान सी रेसिपी है जो कि आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए ना आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा, तो प्लीज़ पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा, क्योंकि इसके साथ कुछ ट्रिक हैं जो कि आप देखेंगे तो आपका मूंग दाल का रसबड़ा बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। तो चलिए देर ना करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कटोरी मूंग दाल ली थी, जो कि मैंने दो तीन घंटे पहले भिगो कर रख दी थी। तो आप मूंग दाल को ना दो तीन घंटे ज़रूर भिगोए, जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाए। अगर आपको ज़्यादा ही जल्दी है तो फिर आप इसे गर्म पानी में एक घंटा भिगो कर भी रख सकते हैं, उसमें भी ये सॉफ्ट हो जाएगी। तो ये मूंग दाल को आप दो तीन बार साफ़ पानी से ज़रूर धुल लें, ताकि इसके ऊपर की जो गंदगी निकल जाए। तो मैंने इसे धुल लिया है। और जो ये वाली कटोरी है ना, ये कटोरी मैंने इसमें वन फोर्थ कटोरी ली है। आपको जितनी लगे आप उस हिसाब से ले लें। और फिर धुल के इसका पानी पूरा हमने बाहर निकाल दिया है। अब इसे हम जो मिक्सी का बीच वाला जार होता है ना, उसमें डालकर पीस लेंगे। तो उस जार में हमें दरदरी सी पीस लेनी है बगैर पानी के। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। आपको पानी ना इसमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है, एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो फिर ये पतली हो जाएगी। और अब इसमें डालने के लिए मैंने यहाँ पे पनीर लिया है, जो कि मैंने घर पे निकाल के तैयार किया है। लेकिन जब आप घर पे पनीर निकाल रहे हैं ना, जैसे नींबू या फिर कोई खटाई डाल के विनेगर वगैरह, तो उसे दो तीन बार खूब अच्छे से धुल ले, जिससे कि उसमें बिल्कुल भी खट्टापन ना रहे। नहीं तो फिर हमारी मिठाई का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अगर पनीर थोड़ा भी खट्टा रहेगा तो आप उसे धुल के और सूती कपड़े से निचोड़ के फिर इसमें डालें, जिससे कि पतला भी ना बने। जो ट्रेडिशनल बड़ा होता है ना, उसमें खोया डाला जाता है। तो अगर आप खोए से बनाना चाहते हैं ना, तो आप इसमें पनीर की जगह खोया भी डाल सकते हैं, लेकिन ये पनीर से भी बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। पनीर डाल के हम इसे एक बार थोड़ा सा चला लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे थोड़ा सा चला लिया है, तो अभी गाढ़ा है, इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला के और एक बार पीस लेंगे। तो इस तरह का हमने पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे। तो हमें जैसे पानी की ज़रूरत होगी तो हम इसमें थोड़ी देर में फिर पानी डाल देंगे। तो अभी निकाल के हम इसे दस पंद्रह मिनट तक रख देंगे। और जो हमारा मिक्सी का जार था उसमें मैंने बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल के इसमें डाल दिया है। अब इसे थोड़ा सा फेंट के हम रख देंगे दस मिनट के लिए। हमें इसमें और कुछ भी नहीं डालना है, बस इसे दस मिनट के लिए ढककर रखेंगे। और इधर हम तब तक चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी के लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप चीनी ली है और डेढ़ कप ही पानी लिया है। तो जितना आप चीनी लेना उतना ही आप पानी ले लें और इसे पकने के लिए छोड़ दे। तो अभी यहाँ पे हम दो हरी इलायची लेंगे और उन्हें हाथ से तोड़कर इसमें डाल देंगे। इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और यहाँ पे कलर के लिए ना मैंने यहाँ पे केसर फूड कलर लिया है। अगर आपके पास है तो आप डाल दीजिए, नहीं तो आप पूरी तरह से इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे आपका टेस्ट नहीं ख़राब होगा या फिर नहीं होगा तो।
या फिर आपके पास केसर है तो आप दो चार केसर के धागे डाल दें, उससे भी इसमें बहुत अच्छा कलर आएगा और फ्लेवर आएगा। तो चाशनी हमें ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं चाहिए, चिपचिपी सी चाशनी चाहिए, जैसी हम गुलाब जामुन की चाशनी बनाते हैं। तो ये चाशनी हमारी बनकर तैयार हो गई है, इसे हम ढककर रख देंगे। अभी हम इधर बैटर को देख लेते हैं, तो बैटर थोड़ा सा मुझे गाढ़ा लग रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे एक बार फेंट देंगे। तो आप ना इसे दो तीन मिनट तक फेंट दें, जिससे कि थोड़ा फ्लफी सा हो जाए। तो ये देखिए दो तीन मिनट फेंटने के बाद ना ये बिल्कुल फ्लफी सा हो गया है। तो हमें इस तरह का ही बैटर चाहिए, इससे पतला नहीं चाहिए, नहीं तो फिर हमारे बड़े अच्छे नहीं बनेंगे। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई में गरम तेल रखा था, तो एक मैं डाल के देखती हूँ कि तेल गरम हुआ है या नहीं। तो तेल हमारा गर्म हो रखा है, तो अब हम इसमें धीरे धीरे बड़े डाल देंगे। तो आपको सेप की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि इनकी अच्छी सेप नहीं आएगी, जैसे मर्जी आप इसमें डाल सकते हैं। अगर आपसे गोल डल पाए तो आप वो डाल सकते हैं, या फिर आप इस तरह से भी डाल सकते हैं। तो आपको मीडियम फ्लेम रखनी है इन्हें पकाते समय। जैसे शुरू में थोड़ा सा तेल गरम रखिएगा, जिससे कि ज़्यादा नीचे चिपके नहीं। और फिर इन्हें डालने के बाद मीडियम फ्लेम कर दीजिए और मीडियम फ्लेम में इन्हें पकने दीजिए। तो थोड़ा थोड़ा आप ऐसे झर से इन्हें छुड़ा लीजिए। तो एक को मैंने थोड़ा छुड़ा के देखा तो अभी कच्चा था, थोड़ी देर बाद हम इसे पकने के बाद फिर से छुड़ाएंगे। तो देखिए अभी सारे आसानी से निकल जाएंगे और हम इन्हें पलट देंगे ताकि दूसरी तरफ भी इनमें अच्छा सा कलर आ जाए। तो आप देख रहे हैं ना कि ये जैसे जैसे इसमें पके हैं तो फूल कर इनका साइज भी कितना बड़ा हो गया है। तो ये रसबड़े हमारे हमें इसी तरह से बनाने हैं। तो ये देखिए सभी रसबड़ों में कितना अच्छा सा कलर आ गया है। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप ऐसे साइड में लगा कर इन्हें निकाल लें और इसी तरह से फिर से आप इसमें बड़े डाल दें। और जो हमने बना लिए हैं उन्हें हम गरम-गरम चाशनी में डाल देंगे। और हाँ, अगर बाई चांस आपसे ऐसा हो जाए कि आपके बड़े पीसते टाइम आपसे थोड़ा पानी ज़्यादा डल गया है, तो आप घबराए नहीं कि अभी हमारे बड़े बनेंगे नहीं, जब हम रसबड़ा बना रहे हैं। तो आप उसमें क्या कीजिए ना कि दो चम्मच बेसन या फिर दो चम्मच सूजी डाल दीजिए। अगर दो चम्मच बेसन डाल सूजी डाल रहे हैं तो फिर आप उसे दस मिनट रेस्ट के लिए रख दीजिए ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। और दूसरा, आप चाशनी को ज़्यादा गाढ़ा मत करिए, क्योंकि अगर ज़्यादा गाढ़ी कर देंगे तो फिर चाशनी अंदर तक नहीं जाएगी। तो ये छोटी-छोटी ट्रिक्स हैं जो कि आप फॉलो करेंगे तो आपके रसबड़े बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। तो ये रसबड़े भी हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें भी हम गरम-गरम चाशनी में डाल देंगे ताकि चाशनी इनमें अंदर तक चली जाए। तो आपको बिल्कुल बनते ही इन्हें चाशनी में डाल देना है और चाशनी में करीबन एक घंटा इन्हें डुबो कर रखें। तो ये सारे रसबड़े हमने निकाल लिए हैं और अब इधर हमने चाशनी में डुबो कर रख दिए थे। तो मैंने यहाँ पे ना थोड़ी सी चीटिंग की हुई है, आप भी थोड़ा सा ये गलती मत कीजिएगा कि मैंने ना चाशनी कम बनाई और रसबड़े मेरे थोड़े ज़्यादा थे, तो मैंने डेढ़ कप की चाशनी बनाई थी, तो जिसमें थोड़ी सी चाशनी में अच्छे से डूब नहीं पा रहे थे, तो मैंने फिर से इसमें हाफ कप की चाशनी बना के सेम उसी तरह से इसमें डाल दी थी ताकि ये अच्छे से चाशनी में डूबे, क्योंकि इनका डूबे रहना बहुत ही ज़रूरी है। अगर डूबेंगे नहीं तो फिर ये अंदर तक चाशनी नहीं जाएगी और सॉफ्ट नहीं होंगे। तो जैसे आप वन फोर्थ कटोरी में बना रहे हैं तो फिर आप चाशनी भी दो कप की बनाइएगा, डेढ़ की नहीं।
ताकि इसमें अच्छे से डूबे। तो ये देखिए कितने अच्छे सॉफ्ट बने हैं, इनसे चाशनी कैसे निकल रही है। तो अभी हम इन्हें एक बाउल में निकाल लेंगे और इसमें निकाल कर रख लेंगे, तब हमारा मन होगा तब हम इन्हें खाते रहेंगे। तो आप इन्हें तीन से चार दिन तक खा सकते हैं, ये ऐसे ख़राब नहीं होते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे हमारे रसबड़े बने हैं, बिल्कुल सॉफ्ट और बिल्कुल फूले फूले। तो बस यही कुछ ट्रिक है जो आपको फॉलो करनी है। तो आपके रसबड़े बहुत ही सॉफ्ट और नरम बनेंगे, बिल्कुल रसीले, एकदम जूसी, जिन्हें बनाने में आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो ये हमारे बिल्कुल मुंह में घुलने वाले रसबड़े बनकर तैयार हो गए हैं। तो अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इधर प्लेट में भी आपको काट के दिखाया है कि सभी रसबड़े कितने सॉफ्ट और जूसी बने हैं, अंदर तक चाशनी है। तो मिलते हैं ऐसी किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।